और देखे एक और बड़ी कबर यूक्रेन पर रूस ने बहुत बड़ा इल्जाम लगा दिया है। यूक्रेन ने क्या क्लस्टर बम का इस्तमाल ये कहा रूस ने। योग्रेण ने मॉलिक्रीटूपोल में क्लस्टर बंद आगे ये रूश ने युच्छ वूंप लगाया है यूखरेण पर और कहा है कि कई घरों और गैस पैपलाइन को। इससे नुक्सार पहुचा है। तो रूष कह रहा है कि यूखरेण यूख्रेन ने यूद्ध में क्लस्टर बंका इस्तमाल किया कि यूख्रेन ने अपनी ही जमीन पर क्लस्टर बंक चला दिया रूस के साथ यूद्ध में मिसाइलों और बंक की बरसाथ की बेच यूख्रेन पर सबसे संगीन इल्जाम लगा है रूस का दावा है कि यूख्रेन ने मेलिटो पोल से रूसी दबदबा खत्म करने के लिए क्लस्टर बंक का इस्तमाल किया है रूस के रक्षाम अंत्राले ने अपने आरोब को सही साबित करने के लिए यूख्रेन की मिसाई की तस्वीरे जारे की है जिसमें क्लस्टर बंक फिट थे रूस का दावा है कि कीज से दागी गई क्लस्टर बंक से लैस ये मिसाईल एक रहाईशी इलाके में गरे जिससे कई घरों को भारी नुकसान पहुंचा पावर लाइसेंस तबाह हो गई और गैस की पाइपलाइन डैमेज हो गई रूस के दावे पर यकिंग करे तो और इतनी तबाही तब मचे जब रूस ने इसे हवा में ही मार गिराया अगर ये मिसाईल सही सलामत अपने टार्गेट को हिट करते तो तबाही का दाइरा कितना बड़ा होता अंदासा लगाना भी मुश्किल है और देखे एक और बड़ी खबर आ रही है अटमी युद को लेकर अटमी युद पार बिटेन के सीक्रेट प्लान का बड़ा खुलासा हुआ है नुक्लियर वार की सिती के लिए उपरेशन पाइथरन अक्टिव किया गया है महरानी समेख रॉयल फैमली को सेव जगे ले जाने का पूरा प्लान पूरा खाका इसमें तयार किया गया है बम अटैक के दोरां स्तरकार को बचाए रखनी की तयारी है अगर नुक्लियर वार छड़ जाती है तो 1968 में फाइनल हुए प्लान का पाँच दश्वक के बाद बड़ा खुलासा बीते 24 दिन से युक्रेइन और रूस के बीच विध्वनसक युथ चल दा है राजधानी कीप पर कप्चे के लिए रूस की तरफ से हमले तेज हो गए है युक्रेइनी सैनिक भी पुतिन की सेना को मुहतोर जवाब दे रहे है 24 दिन में युक्रेइनी सेना ने रस्चेन फॉज के छक के छुड़ा दिये है खुद प्रेसिडेंट जेलन्स के आर पार के मूड में है जिससे देखते हुए युक्रेइन पर एट्मी हमले का खत्रा बढ़ गया है इस बीच एट्मी युद्ध के खत्रे को देखते हुए ब्रिटेइन का सेक्रेट प्लान एक्सपोज हो गया है खबर है कि ब्रेटेन ने नुकलियर अटेक के दोरान सरकार को बचाने की तैयारी शुरू कर दिये है जानकारी के मुताविक कोल्ड वॉर के दोरान तैयार आपरेशन पाइथन का प्लैन यूके में अक्टीव हो गया है हमले के दोरान सरकार कैसे चलती रहे इसके लिए डिटेल प्लैन रेडी है सबसे पहले महरानी और रोयल फैमली के दूसरे सदस्यों को से जगल ले जाये जाएगा बम अटेक की स्थिती में 4009 कशाह भी सीक्रेट लोकेशन पर रहेंगे किसी विशेश जहाज को बंकर बनाकर स्कॉटलेंड के तटीय इलाकों में रखा जा सकता है ये जहाज लगातार अपनी लोकेशन बदलता रहेगा इसलिए इसे फ्लोटिंग बंकर कहा जाता है 1950 के दसक में इसकी योजना बनी और 1968 में इसे फाइनल कर दिया गया दावा है कि ब्रिटेन के ओपरेशन पाइथन को उस समय समय पर अपडेट किया गया अब पाँच दसक बाद इसका खुलासा हुआ है परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार राद दस बजे TV9 भारत वर्षपर